युहन्ना का प्रकाशित वाक्य पहला अध्याई इश्यमसी का प्रकाशित वाक्य जो उसे परमेश्वर ने इसले दिया कि अपने दासों को वे बाते जिनका शीप घ्रहुना अवश्य है दिखाए और उसने अपने स्वर्गदूत को भेज कर उसके द्वारा अपने दास युहन्ना को बताया जिसने परमेश्वर के वचन और यिश्य मसी की गवाही अर्थात जो कुछ उसने देखा था उसकी गवाही दी धन्य है वह जो इस भईश्द्वानी के वचन को पढ़ता है और वे जो सुनते हैं और इसमें लिखिवी बातों को मानते हैं क्योंकि समय निकट आया है यहन्ना की ओर से आसिया की साथ कलिस्याओं के नाम उसकी ओर से जो है और जो था और जो आने वाला है और उन साथ आत्माओं की ओर से जो उसके सिहासन के सामने हैं और इश्यमसी की ओर से जो विश्वास योग्य साक्षी और मरे हो में से जी उटने वालों में वैलोठा और प्रत्वी के राजाओं का हाकिन है तुम्हें अनुक्रह और शान्ती मिलती रहे जो हमसे प्रेम रखता और जिसने अपने लोहू के द्वारा हमें पापों से छुड़ाया है और हमें एक राज्य और अपने पिता परमेश्वर के लिए याजक भी बना दिया उसी की महिमा और पराक्रम युगानियो ग्रहे आमीन देखो वह बादलों के साथ आने वाला है और हर एक आँख उसे देखेगी बरन जिन्होंने उसे वेधा था वे भी उसे देखेंगे और प्रत्वी के सारे कुल उसके कारण च्छाती पीटेंगे हाँ आमीन प्रभु परमेश्वर मैं जो है और जो था और जो आने वाला है जो सर्वशक्ति मान है यह कहता है कि मैं ही अलफा और ओमीगा हूँ मैं युवन्ना जो तुम्हारा भाई और यीशु के क्लेश और राज्य और धीरज में तुम्हारा सहभागी हूँ परमेश्वर के वचन और येश्यू की गवाही के कारण पत्मुस नाम टापू में था कि मैं प्रभू के दिन आत्मा में आ गया और अपने पीछे तुरही कासा बड़ा शब्द यह कहते सुना कि जो कुछ तु देखता है उसे पुस्तक में लिखकर सातों कलिस्याओं के पास भेज दे अर्थात इफसुस और स्मुर्ना और पिरगमुन और थुआतीरा और सरदीस और फिल्दिल्फिया और लौदीकिया में और मैंने उसे जो मुझ से बोल रहा था देखने के लिए अपना मूँ फेरा और पीछे घुमकर मैंने सोने की साथ दीवटे देखी और उन दीवटों के बीच में मनुष्य के पुत्र सरीखा एक गुरुष को देखा जो पाउं तक का वस्त्र पहने और छाती पर सुनहला पटका बाने हुए था उसके सिर और बाल श्वेत उन परन पाले के से उजवल थे और उसकी आँखे आग की जुआला की नाई थी और उसके पाउं उत्तम पीतल के समान थे जो मानो भटी में तपाए गए हो और उसका शब्द बहुत जल के शब्द की नाई था और वे अपने दाहिने हाथ में साथ दारे लिये हुए था और उसके मुख से चोखी दोधारी तलवार निकलती थी और उसका मुह ऐसा प्रज्वलित था जैसा सूर्य कड़ी धूप के समय चमकता है जब मैंने उसे देखा तो उसके पैरों पर मुर्दा सा गिर पड़ा और उसने मुझ पर अपना दहिना हाथ कखकर यह कहा कि मत डर मैं प्रथम और अंतिम और जीवता हूँ मैं मर गया था और अब देख मैं युगानियुक जीवता हूँ और मृत्यू और अधलोग की कुंजियां मेरे ही पास हैं इसलिए जो बाते तूने देखी हैं और जो बाते हो रही हैं और जो इसकी बाद होने वाली हैं उन सब को लिख ले अर्थात उन साथ तारों का भेद जिन्हें तूने मेरे दहिने हाथ में देखा था और उन साथ सोने की दीवटों का भेद वे साथ तारे सातों कलीसियाओं के दूद हैं और वे साथ दीवट साथ कलीसियाएं हैं यहन्ना का प्रकाशित वाकित दूसरा अध्याए एफिसुस की कलीसिया के दूद्ध को यह लिख कि जो सातों तारे अपने दहिने हाथ में लिए हुए है और सोने की सातों दीवटों के बीच में फिरता है वह यह कहता है कि मैं तेरे काम और परिश्रम और तेरा धीरज जानता हूँ और यह भी कि तू बुरे लोगों को तो देख नहीं सकता और जो अपने आपको प्रेरित कहते हैं और है नहीं उन्हें तूने परख कर जूटा पाया और तू भीरज धरता है और मेरे नाम के लिए दुख उठाते उठाते धका नहीं पर मुझे तेरे वरुद यह कहना है कि तूने अपना पहला सा प्रेम छोड़ दिया है सो चेत कर कि तू कहां से गिरा है और मन फिरा और पहले के समान काम कर और यदि तू मन न फिराएगा तो मैं तेरे पास आकर तेरी दीवट को उस स्थान से हटा दूगा पर हाँ तुझ में यह बात तो है कि तू निकुलाईयों के कामों से धना करता है जिन से मैं भी धना करता हूँ जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलिस्याओं से क्या कहता है जो जै पाए मैं उसे उस जीवन की पेड़ में से जो परमिश्वर के स्वर्ग लोप में है खल खाने को दूँगा और स्मुर्णा की कलिस्या के दूद को यह लिख कि जो प्रथम और अंतिम है जो मर गया था और अब जीवित हो गया है वे यह कहता है कि मैं तेरे कलेश और दरित्रता को जानता हूँ परंतु तूथनी है और जो लोग अपने आपको यहुदी कहते हैं और है नहीं पर शैतान की स्वाह है उनकी निंदा को भी जानता हो जो दुख तुझ को छेलने होंगे उनसे मत दर क्योंकि देखो शैतान तुम वेसे कितनों को जेल खाने में डालने पर है ताकि तुम परखे जाओ और तुम्हें दस दिन तक ग्लेश उठाना होगा प्रान दे में तक विश्वासी रहे तो मैं तुझे जीवन का मुकृट दूंगा जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है जो जैपाए उसको दूसरी मृत्यू से हानी न पहुंचेगी और पिर गमुन की कलीसिया के दूद को यह लिख कि जिसके पास दोधारी और जोखी दलवार है वह यह कहता है कि मैं यह तो जानता हूँ कि तू वहा रहता है जहां शैतान का सिहासन है और मेरे नाम पर स्थिर रहता है और मुझे पर विश्वास करने से उन दिनों में भी पीछे नहीं हटा जिनमे मेरा विश्वास योगि साक्षी अन्तिपास जहां शैतान रहता है पर मुझे तेरे विरुद कुछ बाते कहनी हैं क्योंकि तेरे यहां कितने तो ऐसे हैं जो बिलाम की शिक्षा को मानते हैं जिसने बालाख को इसरालियों के आगे ठोकर का कारण रखना सिखाया कि वे मूर्तों के बलिदान खाएं और पिविचार करें वैसे ही तेरे यहां कितने तो ऐसे हैं जो नीकुलाईयों की शिक्षा को मानते हैं सो मन फिरा नहीं तो मैं तेरे पास शिग्र ही आकर अपने मुख की तलवार से उनके साथ ड़ूंगा जिसके कान हो मैं सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है जो जै पाए उसको मैं गुप्त मनना में से दूँगा और उसे एक श्वेद पत्थर भी दूँगा और उस पत्थर पर एक नाम लिखा हुआ होगा जिसे उसके पाने वाले के सिवाए और कोई न जानेगा और थुआ धीरा की कलीसिया के दूद को यह लिख कि परमेश्वर का पुत्र जिसकी आँखें आग की ज्वाला की नाई और जिसके पाउं उत्तम पीतल के समान है यह कहता है कि मैं तेरे कामों और प्रेम और विश्वास और सेवा और धीरच को जानता हूँ और यह भी कि तेरे पिछले काम पहलों से बढ़कर है पर मुझे तेरे वरुद्ध यह कहना है कि तू उस तरी इजबेल को रहने देता है जो अपने आपको भविश्वद वक्तिन कहती है और मेरे दासों को वेविचार करने और मूर्तों के आगे के बलेदान खाने को सिखला कर भरमाती है मैंने उसको मन फिराने के लिए अवसर दिया पर वह अपने वेविचार से मन फिराना नहीं चाहती देख मैं उसे खाट पर डालता हूँ और जो उसके साथ वे विचार करते हैं यदि वे भी उसके से कामों से मन न फिराएंगे तो उन्हें बड़े कलेश में डालूँगा और मैं उसके बच्चों को मार डालूँगा और तब सब कलीसियां जान लेगी कि हिर्दे और मन का परखने वाला मैं ही हूँ और मैं तुम में से हर एक को उसके कामों के अनुसार बढला दूँगा पर तुम भादीरा के बाकी लोगों से जितने इस शिक्षा को नहीं मानते और उन बातों को जिने शेतान की गहीरी बाते कहते हैं नहीं जानते यह कहता हूँ कि मैं तुम पर और बोज न डालूँगा पर हाँ जो तुम्हारे पास है उसको मेरे आने तक खामे रहो जो जै पाए और मेरे कामों के अनुसाथ अंत तक करता रहे मैं उसे जाती जाती के लोगों पर अधिकार दूँगा और वह लोहे का राजदन लिये हुए उन पर राज्य करेगा जिस प्रकार कुम्हार के मिट्टी के बर्तन चगना चूर हो जाते हैं जैसे कि मैंने भी ऐसा ही अधिकार अपने पिता से पाया है और मैं उसे भोर का तारा दूँगा जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलीसिया से क्या कहता है यहन्ना का प्रकाशित वाकिती तीसरा अध्याय और सरदीस की कलीसिया के दूद को यह ले कि जिसके पास परमेश्वर की साथ आत्माएं और साथ तारे हैं यह कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूं कि तू जीवता तो कहलाता है पर है मरा हुआ जाकरत रह और उन पस्तमों को जो बागी रह गई हैं और जो मिटने को थी उन्हें घड़ कर क्योंकि मैंने तेरे किसी काम को अपने परमेश्वर के निकट पूरा नहीं पाया सोचेत कर कि तूने किस रीती से शिक्षा प्राफ की और सुनी थी और उसमें बना रहे और मन किरा और यदि तू जागरत न रहेगा तो मैं चोर की नई आ जाओंगा और तू कदापी न जान सकेगा कि मैं किस खड़ी तुझ पर आ पड़ूंगा पर हाँ सरदीस में तेरे यहां कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने अपने अपने वस्तर अशुत नहीं किये वे श्वेत वस्तर पहनेंगे मेरे साथ भूमेंगे क्योंकि वे इस योग यह हैं जो जै पाए उसे इसी प्रकार श्वेत वस्तर पहनाया जाएगा और मैं उसका नाम जीवन की पुस्तक में से किसी रीती से न काटूंगा पर उसका नाम अपने पिता और उसके स्वर्पूतों के सामने मान लूगा जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है और फिले दिल्पिया की कलीसिया के दूद को यह लेख कि जो पवित्र और सत्य है और जो दावद की कुझी रखता है जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता और बंद किये हुए को कोई खोल नहीं सकता वे यह कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ देख मैंने तेरे सामने एक द्वार खोल रखा है जिसे कोई बंद नहीं कर सकता कि तेरी सामर्थ थोड़ी सी है और तूने मेरे वचन का पालन किया है और मेरे नाम का इनकार भी किया देख मैं शेटान के उन सभावालों को तेरे वश्ष में कर दूंगा जो यहूदी बन बैठे हैं पर है नहीं परन जूट बोलते हैं देख मैं ऐसा करूँगा कि वे आगर तेरे चरणों में दन्डवत करेंगे और यह जान लेंगे कि मैंने तुझ से प्रेम रखा है। तब 24 सों प्राचीन सिहासन पर बैठने वाले के सामने गिर पड़ेंगे और उसे जो युगानियुक जीवता है प्रणाम करेंगे और अपने अपने मुकुट सिहासन के सामने यह कहते हुए डाल देंगे कि हे हमारे प्रभू और परमेश्वर तू ही महिमा और आदर और सामर्थ के योग्य है क्योंकि तू ही ने सब वस्तों स्रजी और वे तेरी ही च्छा से थी और स्रजी गई जो जैपाए उसे मैं अपने परमेश्वर के मंदिर में एक खंभा बनाऊंगा और वह फिर कभी बाहर न निकलेगा और मैं अपने परमेश्वर का नाम और अपने परमेश्वर के नगर अर्थात नए यरुश्लेम का नाम जो मेरे परमेश्वर के पास से स्वर्ग पर से मुतरने वाला है और अपना नया नाम उस पर लिखूंगा जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है और लौदिकिया की कलीसिया के दूद को यह लेक। कि जो आमीन और विश्वास योगी और सच्चा कवाह है और परमेश्वर की स्रस्टी का मूल कारण है वह यह कहता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ कि तू न तो ठंडा है और न गर्म भला होता कि तू ठंडा या गर्म होता तो इसलिए कि तू गुनगुना है और न ठंडा है और न गर्म मैं तुझे अपने मुह में से उगनने पर हूँ तू जो कहता है कि मैं धनी हूँ और धनवान हो गया हूँ और मुझे किसी वस्तू की ख़टी नहीं और यह नहीं जानता कि तू अभागा और तुछ और कंगाल और अंधा और नंगा है इसलिए मैं तुझे संबती देता हूँ कि आग में ताया हुआ सोना मुझ से मोल ले कि धनी हो जाए और श्वेत वस्त्र ले ले कि पहिन कर तुझे अपने नंगेपन की लजजा ना हो और अपनी आखों में लगाने के लिए सुर्मा ले कि तू देखने लगे मैं जिन जिन से प्रीती रखता हूँ उन सब को उलाहना और ताड़ना देता हूँ इसलिए सरगर्म हो और मन फिरा देख मैं द्वार पर खड़ा हुआ खटखडाता हूँ यदि कोई मेरा शब्द सुनकर द्वार खोलेगा तो मैं उसके पास भीतर आकर उसके साथ भोजन करूँगा और वह मेरे साथ जो जैप आए मैं उससे अपने साथ अपने सिहासन पर बैठाऊँगा जैसा मैं भी जैप आकर अपने बिता के साथ उसके सिहासन पर बैठ गया जिसके कान हो वह सुन ले कि आत्मा कलीसियाओं से क्या तिखता है यहनना का प्रकाशित वाकित चौथा अध्याए इन बातों के बाद जो मैंने द्रश्टी की तो क्या देखता हूँ कि स्वर्ग में एक द्वार खुला हुआ है और जिसको मैंने पहले दुरही के से शब्द से अपने साथ बातें करते सुना था वही कहता है कि हाँ उपर आजा और मैं वे बातें तुझे दिखाऊंगा जिनका इन बातों के बाद पूरा होना अवश्य है और तुरंत मैं आत्मा में आ गया और क्या देखता हूँ कि एक सिहासन स्वर्ग में धरा है और उस सिहासन पर कोई बैठा है और जो उस पर बैठा है वे यशब और मानिक सा दिखाई पड़ता है और उस सिहासन के चारों और मरकत सा एक मेग धनुष दिखाई देता है और उस सिहासन के चारों और 24 सिहासन है और इन सिहासनों पर 24 प्राचीन श्वेत वस्त्र पहने हुए बैठे है और उनके सिरों पर सोने के मुकुट है और उस सिहासन में से बिज्वियां और गर्जन निकलते हैं और सिहासन के सामने आग के साथ दीपक जल्व हैं ये परमेश्वर की साथ आत्माएं हैं और उस सिहासन के सामने मानो बिल्लॉर के समान काच कासा समुद्र है और सिहासन के बीच में और सिहासन के चारों और चार प्राणी है जिनके आगे पीछे आँखे ही आखे हैं पहला प्राणी सीहिं के समान है और दूसरा प्राणी बच्छडे के समान है तीसरे प्राणी का मुह मनुष का सह है और चौथा प्राणी उड़ते हुए उकाब के समान है और जारों प्राणीों के छेछेट पंखें और चारों ओर और भीतर आखें ही आखें हैं और वे राद दिन विना विश्राम के लिए यह कहते रहते हैं कि पवित्र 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 रभू परमेश्वर सर्वशक्ति मान जो था और जो है और जो आने वाला है और जब वे प्राणी उसकी जो सिहासन पर बैठा है और जो युगानियुक जीवता है महिमा और आदर और धन्यवाद करेंगे तब 24 सों प्राचीन सिहासन पर बैठने वाले के सामने गिर पड़ेंगे और उसे जो युगानियुक जीवता है प्रणाम करेंगे और अपने अपने मुकुट सिहासन के सामने यह कहते हुए डाल देंगे कि हे हमारे प्रभू और परमेश्वत तू ही महिमा और आदर और सामर्थ की योग्य है क्योंकि तू ही ने सब वस्तुएं स्रजी और वे तेरी ही च्छा से थी और स्रजी गई यहन्ना का प्रकाशित वाकित पांचवा अध्याय और जो सिहासन पर बैठा था मैंने उसके दहिने हाट में एक पुस्तक देखी जो भीतर और बाहर लिखी हुई थी और वे साथ मुहर लगा कर बंद की गई थी फिर मैंने एक बलवन्त स्वर्गदूत को देखा जो उचे शब्द से यह प्रचार करता था कि इस पुस्तक के खोलने और उसकी भोरे दोडने के योगे कौन है और ना स्वर्ग में ना प्रत्वी पर ना प्रत्वी के नीचे कोई उस पुस्तक को खोलने या उस पर द्रश्टी डालने के योगे निकला और मैं फूट फूट कर रोने लगा क्योंकि उस पुस्तक के खोलने या उस पर द्रश्टी करने के योकित कोई ना मिला तब उन प्राचीनों में से एक ने मुझ से कहा मत रो देख यहूदा के गोत्र का वहसी है जो दाउद का मूल है उस पुस्तक को खोलने और उसकी सातों मुहरे तोडने के लिए जैवन्ध हुआ है और मैंने उस सिहासन और चारों प्राणियों और उन प्राचीनों के बीच में मानो एक बध किया हुआ मेमना ख़़ा देखा उसके साथ सींग और साथ आखें थी ये परमेश्वर की साथों आत्माएं हैं जो सारी प्रत्वी पर भेजी गई है उसने आकर उसके दहिने हाथ से जो सिहासन पर बैठा था वह पुस्तक ले ली और जब उसने पुस्तक ले ली तो वे चारों प्राणियों और चौबीसों प्राचीन उस मेमने के सामने गिर पड़े और हर एक के हाथ में वीडा और धूप से खरे हुए सोने के कटोरे थे ये तो पवित्र लोगों की प्राणियों और वे यह नया गीत गाने लगे कि तु इस पुस्तक के लेने और उसकी महरे खोनने की योक्य है क्योंकि तुने बध होकर अपने लोहु से हर एक कुल और भाषा और लोग और जाती में से परमेश्वर के लिए लोगों को मोल लिया है और उन्हें हमारे परमेश्वर के लिए एक राज्य और याजक बनाया और वे प्रत्वी पर राज्य करते हैं और जब मैंने देखा तो उस सिहासन और उन प्राणियों और उन प्राचीनों की चारों और बहुत से स्वर्दूतों का शब्द सुना जिनकी किन्पी लाखों और करोणों की थी और वे उचे शब्द से कहते थे कि बध किया हुआ मेमना ही सामत और धन और ज्ञान और शक्ति और आदर और महिमा और धन्यवाद के योग यह है फिर मैंने स्वर्ग में और प्रत्री पर और प्रत्री के नीचे और समुद्र की सब रजी हुई वस्त्रों को और सब कुछ को जो उन में है यह कहते सुना कि जो सिहासन पर बैठा है उसका और मेमने का धन्यवाद और आदर और महिमा और राज युगान युग रहे और चारो उन्ने ने उन साथ मुहरों में से एक को खोला और उन चारों प्राणियों में से एक का गर्ज का सा शब्द सुना किया और मैंने द्रश्टी की और देखो एक श्वेद खोला है और उसका सवार हनुष लिये हुए है और उसे एक मुकुट दिया गिया और वह जैद करता हुआ निकला कि और भी जै राप्त करे और जब उसने दूसरी मुहर खोली तो मैंने दूसरे प्राणी को यह कहते सुना कि आप फिर एक और गोड़ा निकला जो लाल रंग उखा था उसके सवार को यह अधिकार दिया गया कि प्रत्थी पर से मेल उठा ले ताकि लोग एक दूसरे क बद करे और उसे एक बड़ी तन्वार दी गई और जब उसने तीसरी मुहर खोली तो मैंने तीसरे प्राणी को यह कहते सुना कि आप और मैंने द्रस्टी की और देखो एक काला गोड़ा है और उसके सवार की हाथ में एक धराजू है और मैंने उन चारों प्राणियों के ब मुहर खोली तो मैंने चौथे प्राणी का शब्द यह कहते सुना कि आ और मैंने दृष्टी की और देखो एक पीला सा खोड़ा है और उसके सवार का नाम मृत्तिव है और अधलोग उसके पीछे-पीछे है और उन्हें प्रत्री की एक चौथाई पर यह अधिकार दिया गया कि तलवार और अकाल और मरी और प्रत्री के बन बश्वों के द्वारा लोगों को मार डाले और जब उसने पांचवी महर खोली तो मैंने वेदी के नीचे उनके प्राणों को देखा जो परमेश्वर के वचन के कारण और उस गवाही के कारण जो उन्होंने दी थी बद किय उन्होंने बड़े शम्द से खुकार कर कहा हे स्वामी हे पवित्र और सकते तुम कब तक न्याय न करेगा और प्रत्री के रहने वालों से हमारे लोहू का पल्टा कब तक न लेगा और उन में से हर एक को श्वेत वस्त्र दिया गया और उनसे कहा गिया कि और थोड़ी देर तक विश्राम करो जब तक कि तुम्हारे संगी दास और भाई जो तुम्हारी नाई बद होने वाले हैं उनकी भी गिंती पूरी न हो ले और जब उसने छटवी महर खोली तो मैंने देखा कि एक बड़ा भूइंडोल हुआ और सूर्य कम्मल की नाई काला और पूरा चंद्रमा लोहु कासा हो गया और आकाश के तारे प्रत्वी पर ऐसे गिर पड़े जैसे बड़ी आंधी से हिलकर अंजीर की पेड़ में से कच्चे खल छड़ते हैं और आकाश ऐसा सरग्या जैसा पत्र लपेटने से सरग जाता है और हर एक पहार और टापो अपने अपने स्थान से डल गया और प्रत्वी के राजा और प्रठान और सरदार और धनवान और सामर्थी लोग और हर एक दास और हर एक स्वतंत्र पहाडों की खोहों में और चटानों में जा छिपे और पहाडों और चटानों से कहने लगे कि हम पर गिर पड़ो और हमें उसके मुह से जो सिहासन पर बैठा है और मेमने के प्रकोप से छिपालो क्योंकि मुन के प्रकोप का भ्यानक दिन आप उचा है अब कौन घहर सकता है युहना का प्रकाशिक वाकित साथवा अध्याय इसके बाद मैंने प्रत्री के चारों गोनों पर चार स्वर्ग दूद खड़े देखे विप्रत्री की चारों हवाओं को हमें हुए थे ताकि प्रत्री या समुदर या किसी पेड़ पर हवा न चले फिर मैने एक और स्वर्ग दूद को जीवते परमेश्वर की मुहर लिये हुए गूरभ से उपर की ओर आते देखा उसने उन चानों स्वरगूतों से जिनें प्रत्वी और समुद्र की आनी करने का अधिकार दिया गया था पूचे शब्द से पुकार कर गहा जब तक हम अपने परमेश्वर के दासों के माथे पर मुहर न लगा दे तब तक प्रत्वी और समुद्र और पेड़ों को खानी नब भुचाना और जिन पर मुहर दी गई मैंने उनकी गिंती सुनी कि इस्राइल की संतानों के सब गोत्रों में से एक लाख चवालीस हजार पर मुहर दी गई यहुदा के गोत्र में से बारह हजार पर मुहर दी गई रूबेन के गोत्र में से बारह हजार पर गाद के गोत्र में से बारह हजार पर आशेर के गोत्र में से बारह हजार पर नब्ताली के गोत्र में से बारह हजार पर इसके बाद मैंने दृष्टी की और देखो हर एक जाती और गुल और लोग और भाशा में से एक ऐसी बड़ी भीड जिसे कोई गिन नहीं सकता था श्वेत वस्त्र पहिने और अपने हाथों में खजूर की डालियां लिये हुए सिहासन के सामने और मेमने के सामने घड़ी है और बड़ी शब्द से भुकार कर कहती है कि उधार के लिए हमारे परमेश्वर का जो सिहासन पर बैठा है और मेमने का जैजेकार हो और सारे स्वर्ग दूद उस सिहासन और प्राचीनों और चारों प्राणियों के चारों ओर खड़े हैं फिर वे सिहासन के सामने मुह के बल गिर पड़े और परमेश्वर को दन्डवत करके कहा आमीन हमारे परमेश्वर की स्तुती और महिमा और ग्यान और धन्यवाद और आदर और सामर्थ और शक्ति युगानियों बनी रहें आमीन इस पर प्राचिनों में से एक ने मुझ से कहा ये श्वेद वस्त्र पहले हुए कौन है और कहां से आए हैं मैंने उस से कहा है स्वामी तु ही जानता है उसने मुझ से कहा ये वे हैं जो उस बड़े क्लेश में से निकल कर आए हैं इन्होंने अपने अपने वस्त्र मेमने के लोहू में धोकर श्वेद किये हैं इसी कारण वे परमेश्वर के सिहासन के सामने हैं और उसके मंदिर में दिन राद उसकी सेवा करते हैं और जो सिहासन पर बैठा है वे उनके ऊपर अपना तंबू दानेगा मेमना जो सिहासन के बीच में है उनकी रखवाली करेगा और उन्हें जीवन रूपी जल के सोतों के पास ले जाया करेगा और परमेश्वर उनकी आँखों से सब आँसु पोँच डालेगा युहन्ना का प्रकाशित वाकिर आठवा अभ्याय और जब उसने साथवी महर खोली तो स्वर्ग में आद घली तक सन्नाटा छा गया और मैंने उन साथों स्वर्ग डूतों को जो परमेश्वर के सामने खड़े रहते हैं देखा और उन्हें साथ दुरहियां दी गई फिर एक और स्वर्ग डूतों सोने का धूपदान लिये हुए आया और वेदी के निकट खड़ा हुआ और उसको बहुत धूप दिया गया कि सब पवित्र लोगों की प्रात्नाओं के साथ उस सोनहली वेदी पर जो सिहासन के सामने है चड़ाए और उस धूप का धूपदान पवित्र लोगों की प्रात्नाओं सहित स्वर्ग डूत के हाथ से परमेश्वर के सामने पहुच गया और स्वर्ग डूत ने धूपदान लेकर उसमें वेदी की आग प्री और प्रत्वी पर डाल दी और गरजन और शब्द और पिजनिया और भूिंडॉल होने लगा और वे सातों स्वर्ग जिनके पास साथ तुर्यां थी पूपने को तयार हुए पहले स्वर्ग डूत ने तुरही फूपई और लोहु से मिले हुए ओले और आग पुपन हुई और प्रत्वी पर डाली गई और प्रत्वी की एक तिहाई जल गई और पेडों की एक तिहाई जल गई और सब हरी घास मी जल गई अदूसरे स्वर्ग दूत ने तुरी भूगी तो मानो आग सा जलता हुआ एक बड़ा पहाड समुद्र में डाला गया और समुद्र का एक तिहाई लोहू हो गया और समुद्र की एक तिहाई स्रजीवी वस्तवे जो सजीव थी मर गई और एक तिहाई जहाज नाश हो गया और तीसरे स्वर्ग दूत में तुरी पूगी और एक बड़ा तारा जो मशाल किनाई जलता था स्वर्ग से तूटा और नदियों की एक तिहाई पर और पानी के सोतों पर आपड़ा और उस तारे का नाम नाग दोना कहलाता है और एक तिहाई पानी नाग दोना सा कड़वा हो गया और बहुतेरे मनुष्य उस पानी के कड़वे हो जाने से मर गए और जोथे स्वर्ग दूत ने तुरी पूगी और सूरी की एक पिहाई और चांद की एक पिहाई और तारों की एक पिहाई पर आपती आई यहां तक कि उनका एक पिहाई अंग अंधेरा हो गया और दिन की एक पिहाई में उजाला ना रहा और वैसे ही रात में भी और जब मैंने फिर देखा तो आकाश के बीच में एक उकाब को उड़ते और उचे शब्द से यह कहते सुना कि उन तीन स्वर्गूतों की दुरही के शब्दों के कारण जिनका भूखना अभी बाकी है प्रत्वी के रहने वालों पर हाई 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 यहन्ना का प्रकाशित वाकिक नौमा अध्याय और जब पाच्वे स्वर्गूत ने दुरही भूखी तो मैंने स्वर्ग से प्रत्वी पर एक तारा गिर्द हुआ देखा और उसे अथा कुंड की कुंजी दी गई और उसने अथा कुंड को पोला और कुंड में से बड़ी भट्टी का सा धुआ उठा और कुंड के धुए से सूर्य और वायू अंध्यारी हो गई और उस धुए में से प्रत्वी पर तिट्डिया निकली और उन्हें प्रत्वी के विच्छुओं किसी शक्ती दी गई और उनसे कहा गया कि ना प्रत्वी की भास को ना किसी हरियाली को ना किसी पेल को हानी पहुचाओ केवल उन मनुष्यों को जिनके माथे पर परमेश्वर की मुहर नहीं है और उन्हें मार डालने का तो नहीं पर पांच महीने तक लोगों को पीओडा देने का अरिकार दिया गया और उनकी पीओडा ऐसी थी जैसे बिच्छू के डंक मारने से मनुष्य को गोती है उन दिनों में मनुष्य मृत्यू को तुड़ेंगे और नपाएंगे और मरने की लालसा करेंगे और मृत्य उन से भागेगी और उन टिड्डियों के आकार लडाई के लिए तैयार के वे घुणों के से थे और उनके सिरों पर मानों सोने के मुकुट थे और उनके मुह मनुश्यों के से थे और उनके बाल स्त्रियों के से और दान सिहों के से थे और वे लोहे की सी छिलम पहिने थे और उनके पंखों का शब्द ऐसा था जैसा रथों और बहुत से खोणों का जो लडाई में दोडते हो और उनकी पूँच बिच्छों की सी थी और उनमें डंक थे और उन्हें पांच म प्रानी में अबद्दोन और युनानी में अपुल्योन है। और वें चारों दूद्दोन खोल दिये गए जो उस खड़ी और दिल और महिने और वर्ष के लिए मनिश्यों की एक तिहाई के मार डालने को तैयार किये गए थे। और उनके मुह से आग और धुआ और गंधग निकलती थी। इन तीनों मरियों अर्थार आग और धुए और गंधग से जो उसके मुह से निकलती थी। मनिश्यों की एक पिहाई मार डाली गई। क्योंकि उन भुडों की सामर्थ उनके मुह और उनकी पूछों में थी। इसलिए कि उनकी पूछें सापों की सी थी। और उन पूछों के सिर भी थे। और इनी से वे पीड़ा बहुचा दे थे। और बाकी मनुश्यों ने जो उन मर्यों से न मरे थे। अपने हाथों के कामों से मन न फिराया। कि दुश्कात्माओं की और सोने और चांदी और बीतल और पत्थर और काठ की मूर्तों की पूजा न करें। जो न देख न सुन न चल सकती हैं। और जो खून और तोना और विविचार और जोरियां उन्होंने की थी उन से मन न फिराया। यहन्ना का प्रकाशित वाकित दस्वां अध्याय। फिर मैंने एक और बली स्वर्ग दूद को बादल ओड़े हुए स्वर्ग से उतरते देखा। उसके सिर पर मेग धनुष्णा और उसका मुह सूर्यकासा और उसके पाउं आग के खंबे के से थे। और उसके हाथ में एक छोड़ी सी खुली हुई कुस्तक थी। उसने अपना दहिना पाउं समुद्र पर और बायां प्रत्वी पर रखा। और ऐसे बड़े शब्द से चिलाया जैसा सिह गरचता है। और जब है चिलाया तो गरजन के साथ शब्द सुनाई दिये। और जब साथों गरजन के शब्द सुनाई दे चुके तो मैं लिखने पर था। और मैंने स्वर्ग से यह शब्द सुना, कि जो बातें गर्जन के उन साथ शब्डों से सुनी हैं, उन्हें गुप्त रख और मत लिख, और जिस स्वर्ग दूद को मैंने समुद्र और प्रत्वी पर खड़े देखा था, उसने अपना दहिना हाथ स्वर्ग की ओर उठाया, औ जो युगानियों जीवता रहेगा, और जिसमें स्वर्ग को और जो कुछ उसमें हैं, और प्रत्वी को और जो कुछ उसमें हैं, स्वरजा उसी की शब्द खाकर कहा, अब तो और देर न होगी, बरन साथमें स्वर्ग दूद के शब्द देने की दिनों में, जब वह तुर पूखने पर होगा तो परमेश्वर का गुप्त मनोरत उस सुसमचार के अनुसार जो उसने अपने दास भविश्टकताओं को दिया पूरा होगा और जिस शब्द करने वाले को मैंने स्वर्ग से बोलते सुना था वे फिर मेरे साथ बातें करने लगा कि जा जो स्वर्गदूत समुद्र और प्रत्वी पर खड़ा है उसके हाथ में की खुली हुई पुस्तक ले ले और मैंने स्वर्गदूत के पास जाकर गळा यह छोटी कुस्तक उस स्वर्गदूत के हाथ से लेकर खा गिया वह मेरे मुह में मधूसी मीठी तो लगी पर जब मैं उसे खा गिया तो मेरा पे कड़वा हो गया तब मुझ से यह कहा गिया कि तुझे बहुत से लोगों और जातियों और भाशाओं और राजाओं पर फिर के मंदिर और वेदी पर उसमें भजन करने वालों को नाप ले और मंदिर के बाहर का आंगन छोड़ दे उसे मत नाप क्योंकि वह अन्य जातियों को दिया गया है और वह पवित्र नगर को 42 महिने तक रौन देंगी और मैं अपने दो गवाहों को यह अधिकार दूँगा कि टाट बोले हुए 1260 दिन तक भविश्णवानी करें ये वेही जैतुन के दो पेड़ और दो दीवट हैं जो प्रत्वी के प्रभु के सामने खड़े रहते हैं और यदि कोई उनको हानी पहुचाना चाहता है तो उनके मुह से आग निकल कर उनके बैरियों को भस्म करती है और यदि कोई उनको हानी पहुचाना चाहेगा तो अवश्य इसी रिती से मार डाला जाएगा इन्हें अधिकार है कि आकाश को बंद करें कि उनकी भविश्दवानी के दिनों में मेह न बरसे और उन्हें सब पानी पर अधिकार है कि उसे लोहु बनाएं और जब जब चाह और उन्हें मार डालेगा और उनकी लोथें उस बड़े नगर के चौक में पड़ी रहेंगी जो आत्मिक रीती से सदोम और मिसर कहलाता है जहां उनका प्रभू भी प्रूस पर चढ़ाया गया था और सब लोगों और कुलों और भाशाओं और जातियों में से लोग उनकी लोथें साले तीन दिन तक देखते रहेंगे और उनकी लोथें कबर में रखने न देंगे और प्रत्वी के रहने वाले उनके मरने से आनंदित और मगन होंगे और एक दूसरे के पास भेत भेजेंगे क्योंकि इन दोनों भविश्णक्ताओं ने प्रत्वी के रहने वालों को सताया था और साले तीन दिन के बाद वरमेश्वर की ओर से जीवन की आत्मा उन में पैठ गई और वे अपने पाओं के बल ख़ड़े हो गए और उनके देखने वालों पर बड़ा भै छा गया और उन्हें स्वर्ग से एक बड़ा शब्द सुनाई दिया कि यहां उपर आओ यह सुनवे बादल पर सवार होकर अपने बैरियों के देखते देखते स्वर्ग पर चड़ गए फिर उसी घड़ी एक बड़ा भुइंडोल हुआ और नगर का दस्वा अंच गिर पड़ा और उस भुइंडोल से साथ हजार मनुष्य मर गए और शेश लर गए और स्वर्ग तो स्वर्ग में इस विशे के बड़े बड़े शब्द होने लगे कि जगत का राज हमारे प्रभू का और उसके मसीह का हो गया और वह युगान युग राज करेगा और चौबीसों प्राचीन जो परमेश्वर के सामने अपने अपने सिहासन पर बैठे थे मुह के बल गिर परमेश्वर को दन्वत करके यह कहने लगे कि है सर्वशक्तिमान प्रभू परमेश्वर जो है और जो था हम तेरा धन्यवाद करते हैं कि तूने अपनी बड़ी सामर्थ काम में लाकर राज्य किया है और अन्य जातियों ने क्रोध किया और तेरा प्रकोप आपड़ा और वह समय आप हुचा है कि मरे हुँँ का न्याई किया जाए और तेरे दास भश्वश्वताओं और पवित्र लोगों को और उन छोटे बड़ों को जो तेरे नाम से डरते हैं बदला दिया जाए और प्रत्वी के बिगाड़ने वाले नाश किये जाए और प्रमेश्वर का जो मंदिर स्वर्ग में है वह खोला गया और उसके मंदिर में उसकी वाचा का संदूर दिखाई दिया और बिजलिया और शब्द और गर्जन और गुईंडोल हुए और बड़े बोले पड़े युहन्ना का प्रकाशित वाकित बारवा अध्याए फिर स्वर्ग पर एक बड़ा चिन्द दिखाई दिया अर्थात एक स्ट्री जो सूर्य ओड़े हुए थी और चान उसके पाउं तले था और उसके सिर पर बारह तारों का मुकुट था और वह गर्भवती हुई और चिलादी थी क्योंकि प्रसव की बीड़ा उसे लगी थी और वह बच्चा जन्ने की पिड़ा में थी और एक और चिन्द स्वर्ग पर दिखाई दिया और देखो एक बड़ा लाल अजगर था जिसके साथ सिर और दस्क सींग थे और उसकी सिरों पर साथ राज मुकुट थे और उसकी पूछ ने आकाश के दारों की एक बिहाई को ख और वह बेटा जनी जो लोहे का दंड लिये हुए सब जातियों पर राज करने पर था और उसका बच्चा एक आएक परमेश्वर के पास और उसके सिहासन के पास उठाकर पहुचा दिया गया और वहस्त्री उस जंगल को भाग गई जहां परमेश्वर की और से उसके लिए एक जगह तयार की गई थी कि वहां वह 1270 दिन तक पाली जाए फिर स्वर्ग पर लड़ाई हुई मिकाईल और उसके स्वर्ग दूद अजगर से लड़ने को निकले और अजगर और उसके दूद उससे लड़े परतु प्रबल न हुए और स्वर्ग में उनके लिए फिर गिरा दिया गया और उसके दूद उसके साथ गिरा दिये गए फिर मैंने स्वर्ग पर से यह बड़ा शब्द आते हुए सुना कि अब हमारे परमेश्वर का उधार और सामर और राज्य और उसके मसीह का अधिकार प्रगट हुआ है क्योंकि हमारे भाईयों पर दोश लगा के कारण उस पर जैवंत्वे और उन्होंने अपने प्राणों को पुरिय ना जाना यहां तक की मृत्यू भी सहली इस कारण हे स्वर्गों और उनमे के रहने वालों मगन हों हे प्रत्वी और समुद्र तुम पर हाए क्योंकि शैतान बड़े ग्रोश के साथ तुमारे पास क्योंकि जानता है कि उसका थोड़ा ही समय और बाकी है और जब अजगर ने देखा कि मैं प्रत्वी पर गिरा दिया गया हूं तो उस त्री को जो बेटा जली थी गताया और उस त्री को बड़े उकाव के दो पंक दिये गए कि साथ के सामने से उड़कर जंगल में उस जग पानी भाया कि उसे इस नदी से भादे परंतु प्रत्वी ने उस त्री की साय तकी और अपना मुह खोल कर उस नदी को जो अजगर ने अपने मुह से भाई थी पी लिया और अजगर पर प्रोधित गुआ और उसकी शेष संतान से जो परमेश्वर की आज्याओं को मानते औ और येश्व की गवाही देने पर स्थिर हैं लड़ने को गया और वह समुद्र के बालू पर जाख़़ा हुआ युहन्ना का प्रकाशित वाकित तेरवा अध्याएं और मैंने एक पश्व को समुद्र में से निकलती हुए देखा जिसके दस सींग और साथ सिर थे और उसके सींगों पर दस राजमकुत और उसके सिरों पर दिंदा के नाम लिखे हुए थे और जो पश्व मैंने देखा मैं चीते की नाई था और उसके पाउं भालू के से और मुह सिह कासा था और उस अजगर ने अपनी सामर्थ और अपना सिहासन और बड़ा अधिकार उसे दे दि और सारी प्रत्वी के लोग उस पश्व के पीछे पीछे अचंभा करते हुए चले और उन्होंने अजगर की पूजा की क्योंकि उसने पश्व को अपना अधिकार दे दिया था और यह कहकर पश्व की पूजा की कि इस पश्व के समान कौन है कौन उससे लड़ पकता है और बड़े बोल बोलने और निंदा करने के लिए उसने एक मुह दिया गया और उसने 42 महिने तक काम करने का अधिकार दिया गया और उसने परमेश्वर की निंदा करने के लिए मुह भोला कि उसके नाम और उसके तंगू अठाद स्वर्ग के रहने वालों की निंदा करे दिकार दिया दिया और प्रत्वी के वे सब रहने वाले जिनके नाम उस मेमने की जीवन की खुस्तक में लिखे नहीं गए जो जगत की उत्पत्ती के समय से घात हुआ है उस पशु की पूजा करेंगे जिसके कान हो वह सुने जिसको कैद में पढ़ना है वह कैद में पवित्र लोगों का धीरज और विश्वास इसी में है फिर मैंने एक और पशु को प्रत्वी में से निकलते ही वे देखा उसके मेमने के से दो सींग थे और वह अजगर की नाई बोलता था और यह उस पहले पशु का सारा अधिकार उसके सामने काम में लाता था और प्रत् बड़े बड़े चिन्न दिखाता था यहां तक कि मनुश्यों के सामने स्वर्ग से प्रत्वी पर आग बरसा देता था और उन चिन्धों के कारण जिन्हें उस पशु के सामने दिखाने का अधिकार उसे दिया गया था वे प्रत्वी के रहने वालों को इस प्रकार भरमाता प्रत्वी के रहने वालों से कहता था कि जिस पशु के दलवार लगी थी वह जी गया है उसकी मूरत बनाओ और उसे उस पशु की मूरत में ब्रान डालने का अधिकार दिया गया कि पशु की मूरत बोडने लगे और जितने लोग उस पशु की मूरत की पूजा न करें उन्हे मरवा लाले और उसने छोटे बड़े धनी कंगाल स्वतंत्र दास सबके दहिने हाथ या उनके माथे पर एक एक छाफ करा दिए कि उसको छोड़ जिस पर छाफ अर्थात उस वशु का नाम या उसके नाम का अंक हो और कोई लेन देन ना कर सके ज्यान इती में है जिसे बुढ़ी हो वह इस वशु का अंक जोड़ ले क्योंकि वह मनुष्य का अंक है और उसका अंक छैसो शियासत है युहन्ना का प्रकाशित वाकित जवदुआ अध्याए फिर मैंने द्रश्टी की और देखो वह मेंना दियोन पहाड पर खड़ा है और उसके साथ एक लाख चवालित हजार जन है जिनके माथे पर उसका और उसके पिता का नाम लिखा हुआ है और स्वर्ग से मुझे एक ऐसा शब्द सुनाई दिया जो जल की बहुत भाराओं और बड़े गर्जन का सा शब्द था और जो शब्द मैंने सुना वह ऐसा था मानो वीड़ा बजाने वाले वीड़ा बजाते हुँ और वे सिहासन के सामने और चारों प्राणियों और प्राचीनों के सामने मानो एक नया गीत का रहे थे और उन एक लाख चवालीस हजार जनों को छोड़ जो प्रत्री पर से मोल लिये गए थे कोई वह गीत न सीख सकता था ये वे हैं जो स्प्रियों के साथ अशुध नहीं हुए पर कुवारे हैं ये वे ही हैं कि जहां कहीं मेमना जाता है वे उसके पीछे हो लेते हैं ये तो परमेश्वर के निमित पहले फ़ल होने के लिए मनुश्यों में से मोल लिये गये हैं और उनके मुँ से कभी छूट न रहने वालों कि हर एक जाती और कुल और भाशा और लोगों को सुनाने के लिए सनातन सुसमचार था और उसने बड़े शब्द से कहा परमेश्वर से डरो और उसकी महिमा करो क्योंकि उसके न्याय करने का समय आप हुचा है और उसका भजन करो जिसने स्वर्ग और प्रस्वी और समुद्र और जल्व के सोते बनाए फिर इसके बाद एक और दूसरा स्वर्ग दूद्र यह कहता हुआ आया कि गिरपड़ा वह बड़ा बाबुल गिरपड़ा जिसने अपने वेविचार की कोपमे मजरा सारी जागियों को बिलाई है फिनिन के बाद एक और स्वर्गदूद बड़े शब्द से यह कहता हुआ आया कि जो कोई उस पशूद और उसकी मूरत की पुजा करे और अपने माथे या अपने हाथ पर उसकी छाप ले तो वह परमेश्वर के प्रकोप की निरी मदिरा जो उसके ग्रोध के कटोरे में डाली गई है पिएगा और पवित्र स्वर्गदूटों के सामने और मेमने के सामने आग और कंधक की फियुडा में पड़ेगा और उनकी फियुडा का धुआ युगानियुग उर्सा रहेगा और जो उस पश्यू और उसकी मूरत की पूजा करते हैं और जो उसके नाम की छाप लेते हैं उनको रात दिन चैन न मिलेगा पवित्र लोगों का धिरच इसी में है जो परमेश्वर की आग्याओं को मानते तो ये शुपर विश्वास रखते हैं और मैंने स्वर्ख से यह शब्द सुना कि लिख जो मुर्दे प्रभू में मरते हैं वे अब से धन्य हैं आत्मा कहता है हाँ क्योंकि वे अपने परिश्रमों से विश्राम पाएंगे और उनके कारे उनके साथ खो लेते हैं और मैंने द्रश्टी की और देखो एक उजला बादल है और उस बादल पर मनुश के फुत्र सरीखा कोई बैठा है जिसके सिर पर सोने का मुकुट और हाथ में जोखा हस हुआ है फिर एक और स्वर्दूट में मंदिर में से निकल कर उस से जो बादल पर मैठा था बड़े शब्द से फुकार कर कहा कि अपना खत्वा लगा कर लवनी कर क्योंकि लवने का समय आपक्चन है इस लिए कि प्रत्वी की खेती बख चुकी है सो जो बादल पर मैठा था उस ने प्रत्वी पर अपना हस्वा लगाया और प्रत्वी की लवनी की गई फिर एक और स्वर्दूट उस मंदिर में से निकला जो स्वर्द में है और उसके पास भी जोखा हस्वा था फिर एक और स्वर्दूट जिसे आग पर अधिकार था वेदी में से निकला और जिसके पास जोखा हस्वा था उस से उचे शब्द से खा अपना जोखा हस्वा लगाकर प्रत्वी की दाख लता के गुच्छे काट ले क्योंकि उसकी दाख पक चुकी है और उस वर्दूद ने प्रत्वी पर अपना हस्वा डाला और प्रत्वी की दाख लता का फल काट कर अपने परमेश्वर के प्रकोप के बड़े रस के कुंड में डाल दिया और नगर के बाहर उस रस के कुंड में दाख रौंदे गए और रस के कुंड में से इतना लोह नि देखा अर्थात साथ स्वर्ग दूद जिनके पास सातों पिछली विपत्तिया थी क्योंकि उनके को जाने पर परमेश्वर के प्रकोप का अंत है और मैंने आग से मिले हुए कांच कासा एक समुद्र देखा और जो उस पशुपर और उसकी मूरत पर और उसके नाम के अंक पर जैवंत हुए थे उन्हें उसकाज के समुद्र के निकष परमेश्वर की विडाओं को लिये हुए खड़े देखा और वे परमेश्वर के दास मूसा का गीत और मेमने का गीत गाह गाह कर कहते थे कि हे सरवशक्तिमान प्रभु परमेश्वर तेरे कारे बड़े और और सारी जातियां आकर तेरे सामने दंदवत करेंगी क्योंकि तेरे न्याय के काम प्रगट हो गए हैं। प्रकोप से भड़े हुए साथ सोने के कटोरे दिये और प्रमेश्वर की भीमा और उसकी सामत के कारण मंदिर भुए से भर गया। प्रत्वी पर उंडेल दो जो पहले ने जाकर अपना कटोरा प्रत्वी पर उंडेल गया और उन मनुष्यों के जिन पर पश्यू की छाप थी और जो उसकी मूरत की पूजा करते थे एक प्रकार का पुरा और दुख़ाई फोड़ा निकला और दूसरे ने अपना कटोरा समु लोहू बन गए और मैंने पानी के स्वर्दूत को यह कहते सुना कि हे पवित्र जो है और जो था तू ज्याई है और तू ने यह ज्याई किया क्योंकि उन्होंने पवित्र लोगों और भरिश्ट दफ्ताओं का लोहु भाया था और तूने उन्हें लोहु पिलाया क्योंकि वे इसी योगे थे फिर मैंने स्वेधी थी है शब सुना कि हाँ ये सरशक्तिमान प्रगु परमेश्वर तेरे निरने ठीक और सच्चे है और चौते ने अपना कटोरा सूरे पर उन्देल दिया और उसे मनुश्यों को आग से छुटा देने का अधिकार दिया गया और मनुश्य बड़ी सपन से जुलत गए और परमेश्वर के नाम की जिससे इन विपत्नियों पर अधिकार है निंदा की और उसकी महिमा करने के लिए मन नफिराया और पांच्वे ने अपना कटोरा उत्वश्य के सुछासन पर उन्देल दिया और उसके राज्य पर अंधेरा छा गया और लोग प्यूडा के मारे अपनी अपनी जीप चपाने लगे और अपनी प्यूडाओं और पोड़ों के कारण स्वर्ग के परमेश्वर की निंदा की और अपने अपने कामों से सिस्मा जच्चना पुटाया और छटवे ने अपना कटोरा बड़ी नदी पुराथ पर उन्देल दिया और उसका पानी सूख गया कि भूर्व दिशा के राजाओं के लिए मार्ग सैयार हो जाए और मैंने उस अजगर के मुह से और उस पशु के मुह से और उस जूते दुष ड़क्ता के मुह से तीन अशुद आत्माओं को मेंड़कों के रूप में निकलते देखा ये चिन्ह दिखाने वाली दुष्टाक्मा है जो सारे संसार के राजाओं के पास निकल कर इसलिए जाती है कि उन्हें सर्वशक्तिमान परमेश्वर के उस बड़े दिन की लड़ाई के लिए इखटा करें देख मैं चोर की नाई आता हूँ अधिया पह है जो जागता रहता है और अपने वस्त की चौक्सी करता है कि नंगा न पिरे और लोग उसका नंगापन न देखें और उन्होंने उनको उस जगह एकटा किया जो इबरानी में हर मगिदोन कहलाता है और सात्मे ने अपना कटोरा हवा पर उन्डेल गिया और मंदिर के सुनाशन से यह बड़ा शब्द हुआ कि हो चुका फिर बिजलिया और शब्द और गरजन हुए और एक ऐसा बड़ा विंडोन हुआ कि जब से मनुष की उत्पत्ती प्रत्विपर हुई तब से ऐसा बड नगर के तीन उटुकले हो गए और जाती जाती के नगर गिर पड़े और बड़ा बाबुल का स्परण परमेश्वर के यहां हुआ कि वह अपने क्रोज की चलजलहट की मदिरा उसे मिलाए और हर एक टापू अपनी जगर से टल गया और बहाणों का पता न लगा और आकाश से मनुष्यों पर मन मन भर के बड़े ओले गिरे और इसलिए कि यह विपत्ती बहुत ही भारी थी लोगों ने ओलों की विपत्ती के कारण परमेश्वर की दिन्दा ती यहुन्ना का प्रकाशित वाकित सत्रवा अध्याय और जिन साथ स्वरिदूतों के पास वे साथ कटोर उन में से एक ने आकर मुझ से यह कहा कि इधर आग मैं तुझे उस बड़ी वेश्या का दंड दिखाऊं जो बहुत से पानियों पर बैठी है जिसके साथ प्रत्वी के राजाओं ने वेविचार किया और प्रत्वी के रहने वाले उसके वेविचार की मदिरा से मतवाले हो था और जिसके साथ सिर्फ और दस्क सींग थे एक स्टी को बैठे हुए देखा ये स्टी बैंजनी और किर्मिजी कपले पहने थी और सोने और बहमोल मनियों और मोतियों से सजी हुई थी और उसके हाथ में एक सोने का कटोरा था जो घणित वस्तुमों से और उसके की वेश्याओं और घंद वस्तूओं की माता और मैंने उस त्री को पवित्र लोगों के लोहू और इश्यू के गवाहों के लोहू पीने से मत्वाली देखा और उसे देखकर मैं चकित हो गया। और अठाक उन से निकल कर विनाश में बढ़ेगा और पत्वी के रहने वाले जिनके नाम जगत की उत्पत्ती के समय से जीवन की बुस्तक में लिखे नहीं गए इस बश्यू की यह दशा देखकर कि पहले था और अब नहीं और फिर आजाएगा अचंभा करेंगे। उस उठी के लिए जिसमें ग्यान है यही अवसर है वे सातों सिर्फ साथ पहाड़ हैं जिन पर वह स्क्री बैठी हैं और वे साथ राज़ा भी हैं पांच को हो चुके हैं और एक अभी हैं और एक अब जब आया नहीं और जब आएगा तो कुछ समय तक उसका रहना भी अव और जो दस सीम तुने देखे वे दस राज़ा हैं जिन्होंने अब तस राज़ नहीं पाया पर उस पशु के साथ खली भर के लिए राजाओं का सा अधिकार पाएंगे यह सब एक मन होंगे और वे अपनी अपनी सामत और अधिकार उस पशु को देंगे यह मेमने से लड़ और मेमना उन पर जैपाएगा क्योंकि वे प्रभू का प्रभू और राजाओं का राजा है और जो बुलाए हुए और जुने हुए और विश्वासी उसके साथ हैं वे भी जैपाएंगे फिर उसमें मुझ से कहा कि जो पानी तुने देखे जिन पर वेश्या बैठी है वे लोग और भीड और चातियां और भाशा है और जो दस सीम तुने देखे वे और पश्यू उस वेश्या से बैर रखेंगे और उसे लाचार और नंगी कर देंगे और उसका मास खा जाएंगे और उसे आग में जला देंगे क्योंकि परमेश्वत उनकी मन में यह डालेगा कि वे उसकी मन सा पूरी करें और जब तक परमेश्वत के बचन पूले नहोले तब तक एक मन होकर अपना अपना राजित पश्यू को उपने देंगे और वैस्त्री जिसे तुने देखा है वह बड़ा नगल है जो प्रत्वी के राजाओं पर राजित करता है यहन्ना का प्रकाशित वाकित अठारवां अध्यायत इसके बाद मैंने एक स्वर्दूद को स्वर्ग से उदर दे लेखा जिसका बड़ा अधिकार था और प्रत्वी उसके तेज से प्रज्वलित हो गई उसने उचे शब्द से पुकार कर कहा कि गिर गया बड़ा बाबु सब जातियां गिर गई है और प्रत्वी के राजाओं ने उसके साथ व्यविचार किया है और प्रत्वी के विवपारी उसके सुख विलास की बहदायत के कारण धनवान हुए है फिर मैंने स्वर्ग से किसी और का शब्द सुना कि हे मेरे लोगो उस में से निकलाओ कि तुम उसके पापों में भागी न हो और उसके विवपत्यों में से कोई तुम पर आ न पड़े क्योंकि उसके पाप स्वर्ग तक पहुँच गई है और उसके अधर्म परमेश्वर को स्मरण आए है जैसा उसने तुहें दिया है वैसा ही उसको भर दो और उसके कामों के अनुसाद उसे दो गुणां बद्दा दो जिस कठोरे में उसने भर दिया था उसी में उसके लिए दो गुणां भर दो जितनी उसने अपनी बढ़ाई की और सुप विलास किया उतनी उसको पीड़ा और शोक तो क्योंकि वह अपने मन में कहती है मैं रानी हो बैठी हूँ विद्वा नहीं और शोक में कभी न पड़ूँगी इस कारण एक ही दिन में उस पर विपत्तियां आ पड़ेंगी अर्थात प्रत्यू और शोक और अकाल और वह आग में भस्म कर दी जाएगी क्योंकि उसका न्याई प्रभू परमेश्वर शक्तिमान है और प्रत्यू के राज़ जिन्होंने उसके साथ वेविचार और सुख विलास किया जब उसके जलने का धुआ देखेंगे तो उसके लिए रोएंगे और छाती पीटेंगे और उसकी पीड़ा के डर के मारे दूर खड़े होकर कहेंगे हे बड़े नगर बाबुल हे द्रण नगर हाए हाए घड़ी ही भर में तुझे दंड मिल गया है और प्रत्री के व्योपारी उसके लिए रोएंगे और कलपेंगे क्योंकि अब कोई उनका माल मोल न लेगा अठार वसोना चांदी रत्न मोती और मलमल और बैजनी और रेश्मी और किरमिजी कपड़े और हर प्रकार का सुगंदित काठ और हाथी दांत की हर प्रकार की वस्तुएं और भुमोल काठ और पीतल और लोहे और संग मरमर के सब हाथी के पासर और दार चीनी मसाले धूप इत्र, लोबान, मदिरा, तेल, मैदा, गेहू, काय, पैल, फेड, बक्रिया, खोड़े, रत्र, और दास, और मनुश्यों के प्राण अब तेरे मन भावने फल तेरे पास से जाते रहे और स्वादिष्ट और भड़कीली वस्तुएं तुझ से दूर हुई हैं और वे फिर पते हुए कहेंगे हाई हाई यह बड़ा नगर जो मलमल और बैजनी और किर्मिजी कपड़े पहने था और सोने और रत्नों और मोतियों से सजा था घड़ी ही फर में उसका ऐसा भारी धन नाश हो गया और हर एक माजी और चलियात्री और मल्लाह और जितने समुद्र से कमात सब दूर खड़े हुए और उसके जन्ने का धुआ देखते हुए खुगार कर कहींगे कौन सा नगर इस बड़े नगर के समान है और अपने अपने सिरों पर धूल डालेंगे और रोते हुए और कल्क्ते हुए चिन्दा चिन्दा कर कहेंगे कि हाई हाई यह बड़ा नगर जिसकी संपत्थी के द्वारा समुद्र के सब जहाजवाले धनी हो गए थे, घड़ी ही भर में उजड़ गया हे स्वर्ग और हे पवित्र लोगों और प्रेरितों और भविश्दवक्ताओं उस पर आनंद करो क्योंकि परमेश्वर ने न्याय करके उस से तुम्हारा पल्टा लिया है फिर एक बलवन्थ स्वर्ग दूत में बड़ी चक्की के पाथ के समान एक पत्थर उठाया और यह कहकर समुत में फेंक दिया कि बड़ा नगर बाबुल ऐसे ही बड़े बल से गिराया जाएगा और फिर कभी उसका पता न मिलेगा और वीणा बजाने वालों और बजनियों और बंसी बजाने वालों और दुरई फूकने वालों का शब्द फिर कभी तुझमें सुनाई न देगा और किसी उत्यम का कोई कारी गर्दी फिर कभी तुझ में न मिलेगा और चक्की के चलने का शब्द फिर कभी तुझ में सुनाई न देगा और दिया का उजाला फिर कभी तुझ में न चमकेगा और दूलहे और दूलहिन का शब्द फिर कभी तुझ में सुनाई न देगा क्योंकि तेरे व्योपारी प्रत्वी के प्रथान थे और तेरे टोने से सब जातियां भर्माई गई थी और भविश गवताओं और पवित लोगों और प्रत्वी पर सब धात के हुओं का लोहु उसी में पाया गया युहन्ना का प्रकाशित वाक्य उन्नीसवा अध्याय इसके बाद मैंने स्वर्ग में मानोग बड़ी भीड को उचे शब्द से यह खहते सुना कि हलिलुया उत्थार और महिमा और सामत हमारे परमेश्वल ही की है क्योंकि उसके निर्णय सच्चे और ठीक है इसलिए कि उसने उस बड़ी वेश्या का जो अपने वेविचार से प्रत्वी को फ्रश्ट करती थी न्याय किया और उस से अपने दासों के लोहु का पल्टा लिया है फिर दूसरी बार उन्होंने हलिलुया कहा और उसके जलने का धुआ युगानिय उपुठता रहेगा और चौबीसों प्राचिनों और चारों प्राणियों ने गिर कर परमेश्वर को दन्वच किया जो सिहासन पर बैठा था और कहा आमीन हलिलुया और उस सिहासन में से एक शब्द निकला कि हे हमारे परमेश्वर से सब डरने वाले नासो या छोटे या बड़े तुम सब उसकी स्थुटी करो फिर मैंने बड़ी भीड का सा और बहुत चल का सा शब्द और गरजनों का सा बड़ा शब्द सुना कि हलिलुया इसलिए कि प्रभू हमारा परमेश्वर सर्वशक्ति मान राज्जी करता है आओ हम आनंदित और मगन हो और उसकी स्थुटी करें क्योंकि मेमने का ब्याह आप पहुचा और उसकी पत्नी ने अपने आपको तैयार कर लिया है और उसको शुथ और चमकदार महीन मलमल पहिने का अधिकार दिया गया क्योंकि उस महीन मलमल का अर्थ पविस्त्र लोगों के धर्म के काम है और उसने मुझसे कहा यहलिक की धन्यवे हैं जो मेमने के ब्याह के भोज में बुलाए गए है फिर उसने मुझसे कहा ये वचन परमेश्वर के सत्विय वचन है और मैं उसको दंडवत करने के लिए उसके पाओं पर गिरा उसने मुझसे कहा देख ऐसा मत कर मैं तेरा और तेरे भाईयों का संगी दास हूँ जो इश्वर की गभाई देने पर स्फिर हैं परमेश्वर ही को दंडवत कर क्योंकि इश्वर की गभाई हवष्दवानी की आत्मा है फिर मैंने स्वर्व को खुला हुआ देखा और देखता हूँ कि एक श्वेद खोड़ा है और उस पर एक सवार है जो विश्वास योग्य और सत्य कहलाता है और वह धर्म के साथ न्याएं और लडाई करता है उसकी आँखें आग की ज्वाला है और उसके सिर पर बहुत से राज मुपट है और उसका एक नाम लिखा है जिसे उसको छोड़ और कोई नहीं जानता और वह लोहु से छड़का हुआ वस्पर पहने है और उसका नाम परमेश्वर का वच्चर है और स्वर्ग की सेना श्वेट खोड़ों पर सवार और श्वेट और शुद्ध मलमल पहने हुए उसके पीछे पीछे है और जाती-जाती को पारने के लिए उसके मुह से एक चोखी तलवार निकलती है और वह लोहे का राज़दन लिये हुए उ उसके वस्त्र और जांग पर यह नाम लिखा है राजाओं का राजा और प्रभूओं का प्रभू फिर मैंने एक स्वर्ग दूद को सूरे पर खड़े हुए देखा पर उसने बड़े शब्द से पुकार कर आकाश के बीच में से उड़ने वाले सब बक्षियों से कहा पर उसके सामने ऐसे चिन्ह दिखाए थे जिनके द्वारा उसने उनको भरमाया जिन्होंने उस बश्व की छाप भी थे और जो उसकी मूरत की भूजा करते थे ये दोनों जीते जी उस आग की जील में जो गंधक से जलती है डाले गए और शेश लोग उस बोले के सवार की दलवार से जो उसके मुह से निकलती थी मार डाले गए और सब्सबक्षी उनके माज से द्रप्ठ हो गए यहुन्ना का प्रकाशित वाकित बीसुआ अठ्याए फिर मैंने एक स्वर्दूत को स्वर्ग से उतरते देखा जिसके हाथ में अठा कुंड की कुंजी और एक बड़ी जंजीर थी और उसने उस अजगर अठा तुराने साफ को जो इबलीस और शेतान है पकड़ के हजार वर्ष के लिए बांध दिया और उसे अठा कुंड में डाल कर बंद कर दिया और उस पर मुहर कर दी कि वह हजार वर्ष के पूरे होने तक जाती जाती के लोगों को फिर न भरमाएं इसके बाद अवश्य है कि थोड़ी देर के लिए फिर खोला जाए फिर मैंने सिहासन देखे और उन पर लोग बैठ गए और उनको न्याय करने का अधिकार दिया गया और उनकी आत्माओं को भी देखा जिनके सिर्थ येश्य की गवाही देने और परमेश्य के वचन के कारण काटे गए थे और जिन्होंने न उस पशुकी और न उसकी मूरत की पूजा की थी और न उसकी च्छाप अपने माथे और हाथों पर ली थी वे जीवित होकर मसी के साथ हजार वर्ष तक राज्य करते रहे और जब तक ये हजार वर्ष पूरे नव हुए तब तक शेश मरे हुए न जी धन्य और पवित्र वे हैं जो इस पहले पुनुरुथान का भागी है ऐसों पर दूसरी मृत्यू का कुछ भी अधिकार नहीं पर वे परमेश्वर और मसी के याजक होंगे और उसके साथ हजार वर्ष तक राज्य करेंगे और जब हजार वर्ष पूरे हो चुकेंगे तो श इन्ती सम्मुद्र की बालू के बराबर होगी हर्माकर चड़ाई के लिए इख़ते करने को निकलेगा और वे सारी प्रत्वी पर खैल जाएंगी और पवित्र लोगों की छावनी और प्रिय नगर को घेर लेंगी और आग स्वर्ग से उतर कर उन्हें भस्म करेगी और उनक प्रत्वी और अकाश भाग गए और उनके लिए जगह न मिली फिर मैंने छोटे बड़े सब मरेधमों को सिहासन के सामने खड़े हुए देखा और पुस्तके खोली गई और फिर एक और पुस्तक खोली गई अर्थार जीवन की पुस्तक और जैसे उन पुस्तकों में लिख उनके कामों के अनुसार मरेहों का न्याय किया गया और समुद्र ने उन मरेहों को जो उसमें थे दे दिया और म्रत्यू और अधलोक ने उन मरेहों को जो उनमें थे दे दिया और उनमें से हर एक के कामों के अनुसार उनका न्याय किया गया और म्रत्यू और अधलोक भी आग की जील तो दूसरी म्रत्यु है और जिसकी का नाम जीवन की उस्तत में लिखा हुआ ना मिला वह आग की जील में डाला गया। यहन्ना का प्रकाशित वाक्य एक्कीस मौन गया है। फिर मैंने नए आकाश और नई प्रत्वी को देखा क्योंकि पहला आकाश और पहली प्रत्वी चादी दी थी और समुद्र भी न रहा। फिर मैंने पवित्र नगर नए युरुशलिम को स्वर्ग पर से परमेश्वर के पास से उटरते देखा और मैं उस दुल्हिन के समान थी जो अपने पती के लिए सिंगार किये हो। फिर मैंने पिहासत में से किसी को पूचे शब्द से यह कहते हुए सुना कि देखू परमेश्वर का तेरा मनुश्यों के बीच में हैं वह उनके साथ तेरा करेगा और वे उसके लोग होंगे और परमेश्वर आप उनके साथ रहेगा और उनका परमेश्वर होगा और वह उ बाते जाती रही और जो स्वासन पर बैठा था उसने कहा कि देख मैं सब कुछ नया कर देता हूं फिर उसने कहा कि लिख ले क्योंकि ये वचन विश्वास के योग्य और सत्ते हैं फिर उसने मुझसे कहा ये बाते पूरी हो गई हैं मैं अलफा और ओमिगा आदी और अंख सेंत मेत बिलाऊंगा जो जय पाए वही इन वस्तुओं का वारिस होगा और मैं उसका परमेश्वर होँगा और वह मेरा खुत्र होगा पर डर्टोंकों और अविश्वासियों और घिनानों और हत्यारों और विविचारियों और तोनों और मूर्ति पुझभूं और सब मेरा चिन साथ सर्टूटों के पास साथ पिछली विपत्तियों से भरे हुए साथ कटोरे थे, उन में से एक मेरे पास आया, और मेरे साथ बातें करके खा, इधर आ, मैं तुझे दुलहिन अर्थात मेमने की पत्नी दिखाऊंगा, और वह मुझे आत्मा में एक बड़े और पूचे पहाड़ पर ले गया, और पवित्र नगर यरुशनेम को स्वर्ग पर से परमेश्वर के पास से उतरते दिखाया, परमेश्वर की महिमा उसमें थी, और उसकी जोती बहुत ही बहुमोल पत्थर, अर्थात, विल्नौर के समा यशब की नाई स्वच्छ थी, और उसकी शहरपना बड़ी भूची थी, और उसके बारह भाटक और भाटकों पर बारह स्वर्ग दूट थे, और उन पर इसराइलियों के बारह गोत्रों के नाम लिखे थे, पूर्वि की ओर तीन भाटक, उत्तर की ओर तीन भाटक, डखिन चप मैंने की ओर तीन भाटक और बश्चन की ओर तीन भाटक थे और नगर की शेहरबना की बारह ने वे थी और उन पर मेमने के बारह प्रेड़ितों के बारह नाम लिखे थे और जो मेरे साथ बाते कर रहा था उसके पास नगर और उसके भाटकों और उसकी शहरपना को नापने के लिए एक सुने का गज था और वह नगर चौकोर बसा हुआ था और उसकी लंबाई चोडाई के बराबर थी और उसमें उस गज से नगर को नापा तो साड़े साथ सो कोस का निकला उसकी लंबाई और चोडाई और उचाई बराबर थी और उसमें उसकी शहरपनाह को मनुष्य के अर्थात स्वर्गदूट के नाप से नापा तो 144 थाक निकली और उसकी शहरपनाह की जुडाई यशब की थी और नगर ऐसे चोखे सोने का था जो स्वच गाँच के समानों और उस नगर की नेवें हर प्रकार के भुमोल पत्थलों से सवारी हुई थी पहली नेव यशब की थी दूसरी नीन मनी की तीसरी लालडी की चौथी मरकत की पांच्वी गोमेदक की छट्वी मानिक्य की साथ्वी पीत मनी की आठ्वी पेरोज की नवी पुखराज की दस्वी लह सनिय की एक्यार्वी धूम्रकांत की बार्वी याक और बारहों भाटक बारह मोतियों के थे एक एक भाटक एक एक मोति का बना था और नगर की सड़क स्वच काँच की समान जोखे सोने की थी और मैंने उसमें कोई मंदिर न देखा क्योंकि सर्वशक्तिमान प्रभु परमेश्वर और मेमना उसका मंदिर है और उस नगर में सूर्य और चांद के उजाले का प्रियोजन नहीं क्योंकि परमेश्वर के तेज से उसमें उजाला हो रहा है और मेमना उसका दीबग है और जाती जाती के लोग उसकी जोती में चले सिरेंगे और प्रत्वी के राजा अपने अपने तेज का सामान उसमें लाएंगे और उसके फाटक दिन को कभी बंदत न होंगे और रात वहां न होगी और लोग जाती-जाती के तेज और विभव का सामान उसमें लाएंगे और उसमें कोई अपवित्र वस्तू या घ्रनित काम करने वाला या जूट का करने वाला किसी रीती से प्रवेश न करेगा पर केवल वे लोग जिनके नाम मेमने के जीवन की पुस्तफ में लिखे है युहन्ना का प्रकाशित वाकित 22 वा अध्याय फिर उसने मुझे बिल्लॉर की सी जलकती हुई जीवन के जल की एक नदी दिखाई जो परमेश्वर और मेमने के सिहासन से निकल कर उस नगर की सड़क के बीचों बीच पहती थी और नदी के इस पार और उस पार जीवन का पेड़ था उसमें 12 प्रकार के खन लगते थे और वह हर महिने भलता था और उस पेड़ के पत्तों से जाती जाती के लोग जंगे होते थे और फिर श्राप न होगा और परमेश्वर और मेमने का सिहासन उस नगर में होगा और उसके दास उसकी सिवा करेंगे और उसका मुह देखेंगे और उसका नाम उनके माथों पर लिखा हुआ होगा और फिर रात नहोगी और उन्हें दीपक और सूरे के उजयाले का प्रयोजन नहोगा क्योंकि प्रभु परमेश्वर उन्हें उजयाला देगा और वे युगानियोग राज्जी करेंगे फिर उसने मुझसे कहा ये बातें विश्वास के योकित और सत्की हैं और प्रभु ने जो प्विश्वरताओं की आत्माओं का परमेश्वर है अपने स्वरदूट को इस लिए भेजा कि अपने दासों को वे बातें जिनका शीखर पूरा होना अवश्य है दिखाए देख मैं शीखर आने वाला हूँ धन्य है वह जो इस पुस्तक की भविश्वानी की बातें मांता है मैं वही यहन्ना हूँ जो ये बातें सुनता और देखता था और जब मैंने सुना और देखा तो जो स्वर्गदूत मुझे ये बातें दिखाता था मैं उसके पाओं पर दन्वत करने के लिए गिर पड़ा और उसने मुझसे कहा देख ऐसा मत कर क्योंकि मैं तेरा और तेरे भाई भविश्वताओं और इस पुस्तक की बातों के मानने वालों का संगी दास हूँ परमेश्वर ही को दन्वत कर फिर उसने मुझसे कहा इस पुस्तक की भविश्वा प्रतिफल मेरे पास है। मैं अलफा और ओमीगा पहिला और पिछला आदी और अन्त धन्य वे हैं जो अपने वस्त्र धो लेते हैं क्योंकि उन्हें जीवन की बेड़ के पास आने का अधिकार मिलेगा और वेज आठों से होकर नगर में प्रवेश करेंगे। पर कुत्ते और टोने और वेविचारी और हत्यारे और मूर्टी पूजग और हर एक जूट का चाहने वाला और गणने वाला बाहर रहेगा। मुझ ईशु ने अपने स्वर्वदूत को इसलिए बेजा कि तुम्हारे आगे कलीसियाओं की विशय में इन बातों की गवाही दे। मैं डाउद का मूल और वंश और धोर का चमकता हुआ तारा हूँ और आत्मा और दुलहिन दोनों कहती हैं आग और सुनने वाला भी कहे कि आग और जो प्यासा हो वे आए और जो कोई चाहे वे जीवन का चल सेथ में ले। मैं हर एक को जो इस पुस्तक की भष्टवानी की बाते सुनता है गवाही देता हूँ कि यदि कोई मनुष इन बातों में कुछ बढ़ाए तो परमेश्वर उन विपत्तियों को जो इस पुस्तक में लिखी है उस पर बढ़ाएगा और यदि कोई इस पुस्तक की बातों में से कुछ निकाल डाले तो परमेश्वर उस जीवन के पेड़ और पवित्र नगर में से जिसकी चर्चा इस पुस्तक में है उसका भाग निकाल देगा जो इन बातों की गवाही देता है वह यह कहता है हाँ मैं शीग्र आने वाला हूँ आमीन हे प्रभुईश्यू आ प्रभु